नमस्कार दोस्तों स्वागाज़ चले दोस्तों बात कर लेते हैं कि हुंडाई एक्स्टर 10 जुलाई को लॉँच हुई थी तब से टाटा मोटर्स के खैमे में मच्यू ही है हल चल जैसा कि मैं आपको बताते चलू कि हुंडाई एक्स्टर सन्रूप के साथ और सी अजी के साथ मार्केट में उतरी वहीं पे टाटा पंच में सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल वेरियंट आपको देखने को मिलता है दोस्तो आज कल के डेट में मार्केट इतना बड़ा बन गया है कि आप बिलीव नहीं करोगे लगभग दो लाग के उपर की आंकड़ा पार कर चुकी है टाटा पंच विदिन अब वन और हाफ यर्स इस से आप ये समझ सकते हो कि कितना जादा लोगों को आज़ कल आकरसीत करते होएं नजर आ रही है Micro SUV एक समय ऐसा था जब आपका हैच्ट बैग का जमाना था बट हैच्ट बैग का जमाना अब जा चुका और आप सिर्फ Micro SUV का मार्केट देखने को मिलता है दोस्तो इसी तर्च पे हम आपको बताते चलते हैं और जो अपडेट दे रहे हैं वो काफी important होगा दोस्तो Tata Punch में CNG हो गई है तयार launch के लिए जैसा कि मैं आपको बताते चलू Auto Expo में ये गारी दिखाई गई थी और काफी जादा लोगों को ये बढ़िया लगा था क्योंकि Tata Motors पहली बार ऐसी टेकनलोजी के साथ आ रही थी जहां पर आपका boot space कहीं भी मरता हुआ नहीं दिखेगा जैसा कि आपको पता है कि CNG के गारी में आपका boot space हमेशा मरता हुआ दिखता है और आपको जादा space नहीं मिल पाती है लेकिन Tata Motors ने काफी बढ़िया strategy से twin cylinder concept को ले कर आया है 30-30 लिटर के 2 cylinder आपको नीचे के तरफ लगाये जाएंगे so that कि आपको उपर के तरफ काफी बढ़िया space मिल सके दोस्तो Tata Altros जस्ट अभी market में उतरी है CNG के साथ और आपने देखा काफी बढ़िया इसको बना के रखी है 7000 के उपर sales हुई है Tata Altros की जो की पहले 4-5000 के आसपास हुआ करती थी तो CNG की market आजके बहुत ही बढ़ी हो चुकी है और काफी सारे लोग CNG का इंतजार कर रहे थे काफी दिनों से तो Hyundai Xter के launch होने के बाद काफी ज़्यादा market में hype बना के Tata Punch की CNG कब आएगी और दोस्तों चलिए खुशखवरी है आप लोग के लिए company की काफी सारे detail जो है वो लेक हो चुकी है और सबसे surprise चीज़ जो है वो ये है कि आपको Tata Punch में सनरूफ भी देखने को मिलेगा तो दोस्तों सीधे तोर पर टककर होने वाली है Hyundai Xter के साथ Hyundai Xter ने भी काफी बड़िया market बनाया अभी 13000 के आसपास की booking उसकी आई थी और दोस्तों waiting period लगभग 6 मैने के आसपास पहुँच चुकी है Hyundai Xter की भी तो दोस्तों Tata Punch में Tata Motors को ये जल्द से जल्द करने की जुरत थी अगर नहीं करते तो काफी सारे लोग जो है वो Hyundai Xter के तरफ जाते वे नजर आते चलिए उमीद करते हैं आपको ये अपडेट अच्छा लगा होगा दोस्तों आप हमारे चैनल के साथ जुर रहे हम आपके लिए इसी तरीके से मिट सेग्मेंट गारी लेकर आते रहेंगे डिटेलिंग के साथ जै हिन जै भारत